हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को पता है कि ऑलरेडी बहुत सारे जोन में नए पैनल लिस्ट और डीवी की नई नई लिस्ट जारी हो चुकी है। और दोस्तों किसी किसी जोन में जो नंबर ऑफ़ सीट एलोकेट की गई थी तो लगभग उसमें सारे सीटें फुल हो चुकी है। लेकिन अभी भी दोस्तों बहुत सारे जोन में टोटल 21 जोन है रेलवे के। तो दोस्तों बहुत सारे जोन में अभी भी सीटें बाकी है, जहां पर नए नए लोगों को मौका दिया जा रहा है डीवी के लिए। और उसके बाद उन सभी लोगों का मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और पैनल लिस्ट में नाम आएगा और रेलवे की ज्वाइनिंग हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो में जानकारी मिलेगी, पूरी जानकारी कि वेस्टर्न रेलवे में दिव्यांगजनों के लिए कितने सीटें बाकी है। जैसे पता है आप लोगों को दोस्तों, इसमें टोटल आठ पैनल लिस्ट ऑलरेडी यहाँ पर जारी हो चुकी है। अब बहुत सारे नए नए लोगों को डीवी के लिए मौका दिया गया था। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ये आपका वेस्टर्न रेलवे का ऑफिशियल वेबसाइट है आरआरसी का। और दोस्तों यहाँ पर ये रहा ग्रुप डी का सेक्शन। और आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि यहाँ पर टोटल आठ पैनल लिस्ट अभी तक घोषित हो चुके हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, प्रोविजनल पैनल पार्ट एट, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर बहुत सारे लोगों का डीवी भी हो चुका है। लेकिन दोस्तों रेलवे ने अभी तक क्लियर नहीं किया है कि इस जोन में कितनी सीटें बाकी है दिव्यांगजनों के लिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी कि आप सभी लोगों के लिए, दिव्यांगजनों के लिए टोटल कितनी सीटें बाकी है और कितनी सीटें अभी तक एलोकेट कर दी गई है। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में एक आरटीआई का हवाला देकर आपको पूरी जानकारी दूंगा ताकि आप लोगों को जानकारी मिल जाए। अगर आपका कट ऑफ नज़दीक है तो आप सब एक उम्मीद रख सकते हो कि हमारा इसमें डीवी के लिए बुलाया जाएगा या नहीं बुलाया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना है ताकि रेलवे भर्ती की सारी अपडेट आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं डायरेक्टली हम आरटीआई के जानकारी में। सो फ्रेंड्स, ये रहा वो आरटीआई का जानकारी वाला पेपर, यहाँ देख सकते हैं आप, ये पीडीएफ फॉर्म में है। तो दोस्तों यहाँ पर एक कैंडिडेट ने अपनी जानकारी मांगी थी, वो दोस्तों वीआई कैटेगरी से है। तो जानकारी में देखिए यहाँ पर क्लियरली मेंशन भी कर दिया। सो फ्रेंड्स जानकारी में चलते हैं डिटेल में और देखते हैं क्या जानकारी में है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर योर एप्लीकेशन डेटेड दो सात का ये एप्लीकेशन है, रिसीव्ड किया गया ऑनलाइन के थ्रू। आप भी दोस्तों अगर कोई जानकारी चाहते हैं रेलवे की तरफ से तो आपको आरटीआई के हवाले से पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो आप भी आरटीआई कर सकते हैं ऑनलाइन। अगर आपको आरटीआई ऑनलाइन करना नहीं आता है दोस्तों तो हमारे चैनल पे ऑलरेडी वीडियोस है जहां पर आप पूरी जानकारी पा सकते हो कि आप अपने मोबाइल का यूज़ करके आरटीआई कैसे कर सकते हो और अपनी जानकारी पा सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों हम चलते हैं डायरेक्टली सूचना में और देखते हैं सूचना में क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर In response to your referred application regarding supply of information which was received in this office on 2/7/2021, the information as desired therein has been provided by record keeping public officer under provision of section 4 5 of section 5 of Act and is included herewith. So friend, यहाँ दो तारीख के डेट में यहाँ पर ये जारी हुआ था। और देखिए दोस्तों यहाँ पर आगे की सूचना में क्या है, तो as per section 19(1 of RTI Act 2005, you may file an appeal to under mention department authority within 30 day from the receipt of this information. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि अगर आप संतुष्ट नहीं है अपने आरटीआई के जवाब से, तो आपके पास एक मौका है कि आप लोग फिर से आरटीआई कर सकते हो। तो दोस्तों आपको सभी लोगों के लिए एक जानकारी भी है ये कि आप अगर आप आरटीआई करते हो, आरटीआई के संतुष्ट नहीं है जानकारी से, तो आप फिर से आरटीआई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब आते हैं मेन इंपॉर्टेंट खबर में। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर कैंडिडेट ने क्या लिखा है, how many visually impaired candidate completed their document verification and how many are remaining for group D exam CEN दो ऑब्लिक दो हज़ार अट्ठारह। तो दोस्तों यहाँ पर कैंडिडेट ने क्या सवाल किया कि दोस्तों जो कैंडिडेट है वो विजुअली इम्पेयर्ड हैंडीकैप कैंडिडेट है, तो उन्होंने अपनी जानकारी यहाँ पर मांगी है कि क्या जानकारी मांगी है कि अभी तक कितने लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है और कितने सीटें अभी बाकी है। तो दोस्तों यहाँ रेलवे देखिए क्या रिप्लाई करता है, 88 कैंडिडेट फ्रॉम वीआई यानी visual impairment merit have been called for DV till date. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि टोटल 88 कैंडिडेट को अभी तक मेरिट के लिए डीवी के लिए बुलाया गया है। 59 have been VI candidate have been empanelled against 71 vacancies notified. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि 59 यानी 59 लोग का इम्पैनलमेंट लिस्ट में नाम आ चुका है, यानी इन सभी लोगों को मान लीजिए कि जॉब लग चुका है। और उसके बाद देखिए 155 VI candidate are still available. So friends ये पूरी जानकारी है, यानी दोस्तों यहाँ पर सीटें बढ़ाई गई थी, आप सभी लोगों को पता भी होगा यहाँ पर वीआई के कैटेगरी के बहुत ज़्यादा सीटें थी, तो आप सभी लोगों के लिए है। तो दोस्तों आप सभी लोगों ने देखा कि यहाँ पर टोटल आपको 155 कैंडिडेट अभी अवेलेबल है और कितनी सीटें बाकी है दोस्तों, तो 71 वैकेंसी नोटिफाइड, 71 टोटल सीटें थी और उसमें 59 लोगों का सिलेक्शन हो चुका है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर लगभग 12-13 सीटें बाकी है।
सो फ्रेंड, ये भी पॉसिबिलिटी यहाँ पर है कि बहुत सारे लोग जिनका एएलपी में और जूनियर इंजीनियर में सिलेक्शन हो चुका है तो वो फ़िलहाल आपका ग्रुप डी में तो आएंगे नहीं, तो यहाँ पर नए डीवी के लिए भी लोगों को बुलाया जा सकता है इस कैटेगरी में। सो फ्रेंड्स, अगर आप कट ऑफ के नज़दीक है तो उम्मीद आप कर सकते हैं कि आपको भी डीवी का मौका यहाँ पर दिया जा सकता है। सो फ्रेंड, ये रही पूरी खबर आरटीआई के हवाले से आ रही थी दिव्यांगजनों में वीआई कैटेगरी में। तो दोस्तों, अगर आप अपनी कैटेगरी के लिए आप आरटीआई करना चाहते हो तो आप आरटीआई ऑनलाइन कर सकते हो। हमारे चैनल पर ऑलरेडी एक वीडियो है, उस वीडियो को आप देख लीजिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और अपने मोबाइल से ही आप आरटीआई कर सकते हैं, या फिर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे ईमेल के थ्रू और मैं आपके लिए भी आरटीआई कर सकता हूं। सो फ्रेंड, ये रही कंप्लीट वीडियो। अगली वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर लगातार बने रहिए, बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।